आज के वीडियो में लेकर आई हूँ मैं लौकी की एक new recipe जिसे बच्चे तो क्या बड़े भी मांग मांग कर खाएँगे। जी हाँ, आज बनाएँगे हम इस लौकी से पनीर और बहुत ही आसान और सिंपल है और आपको अजीब लग रहा होगा कि लौकी से भी कोई पनीर बनता है क्या, तो आप इस तरीके से एक एक चीज़ फॉलो करना और इसी तरीके से बनाना, बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी बनती है। तो यहाँ पर देखिए मैंने एक लौकी ली है, बिल्कुल कच्ची है ये। अगर आपकी लौकी में बीज वगैरह है तो बीज को निकाल दें, तो इसमें बीज बिल्कुल नहीं थे, बिल्कुल कच्ची थी ये। तो मैंने एक छोटे साइज़ की लौकी है ये ली है, आधा किलो के आसपास। इतने ही लौकी बहुत है, इससे ही हमारा आधा किलो एक किलो पनीर बनकर तैयार होगा। तो क्या किया मैंने, इसको काट कर अच्छे से धोकर साफ़ करके छिलका निकाल कर कुकर में रख दिया है उबलने के लिए। तो दो सीटी लगवाएंगे, तब तक हम मसाले की तैयारी कर लेते हैं। यहाँ पर देखिए एक पैन लिया, इसमें मैंने थोड़ा सा तेल डाला है और लिए हैं दो टमाटर, तीन प्याज, अदरक का टुकड़ा और दो सूखी हुई लाल मिर्च। तो टमाटर का ऊपर से इस तरीके से थोड़ा सा पार्ट निकाल कर और बीच से कट लगा लिया है और आठ से दस लहसुन की कली ली है। तो साबुत कली और यहाँ पर देखिए सभी चीज़ हैं जो मैंने साबुत डाली है, इनको हल्का सा इस तरीके से भून लेंगे। तो करीब दो मिनट तक मैंने इनको अच्छे से भून लिया है और ये देखिए टमाटर का छिलका है ऊपर से कितना सॉफ्ट हो गया है। तो इनको निकाल लेंगे एक प्लेट के अंदर। तो मिर्च को नहीं भूना था मैंने, मिर्च है जो ये साइड में रखी थी। और ये देखिए तब तक घिया भी अच्छे से उबल गई है। अब क्या करेंगे, एक मिक्सर जार लिया है मैंने और इसका पानी छोड़ते हुए इसको इस तरीके से मिक्सर जार में डाल लेंगे। और दो चम्मच है जो मैंने दही डाला है इसके अंदर लौकी के। और ये दही है जो फ्रेश दही है घर घर का, और ये खट्टा नहीं है। अगर आपका दही खट्टा है तो एक चम्मच ही बहुत है, क्योंकि हम इस सब्जी में टमाटर का भी यूज़ कर रहे हैं ना। तो टमाटर का छिलका निकाल दिया है मैंने और इनको रफली चॉप कर लेंगे, इनको भी मिक्सर ग्राइंडर में पीस लेंगे। तो देखिए इनका भी, इनको मैंने रफली चॉप कर लिया है। आप क्या करेंगे, इस लौकी का देखिए मैंने एक स्मूथ सा पेस्ट बना लिया है और ये बिल्कुल आसानी से ही पेस्ट बन जाता है, क्योंकि हमने लौकी को पहले उबाल रखा है, कच्ची नहीं है ये। और ये देखिए यहाँ पर इसका मैंने लहसुन, प्याज, टमाटर है जो सभी का अच्छे से मसाला बना लिया है। तो इसको मैंने निकाल लिया है। अब क्या करेंगे, पहले एक तैयारी करके रख देते हैं, क्योंकि पनीर बनाने के लिए हम लौकी को स्टीम करेंगे। यहाँ पर मैंने एक छलनी ली है, आप कटोरी भी रख सकते हैं इसके अंदर। तो मैंने इस छलनी को उल्टा करके रखा है, क्योंकि इसके ऊपर है प्लेट रखूँगी मैं, और इसको ढककर रख देते हैं दो से तीन मिनट के लिए। तब तक इस लौकी में कुछ मसाले ऐड कर लेते हैं। तो इसमें सबसे पहले तो डालेंगे चावल का आटा। तो मैं इसमें तीन चम्मच का यूज करूँगी चावल का आटा है जो। तो ये छोटे साइज़ की लौकी थी, उसके हिसाब से ही मैंने चावल का आटा डाला है।
तो चावल का आटा ही डालें आप, इसमें बेसन भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन बेसन से वो टेस्ट नहीं आएगा, इसलिए आप थोड़ा इसमें चावल का आटा ही डालें। और थोड़ा सा नमक डाला है और थोड़ी सी कुटी हुई लाल मिर्च डाली है मैंने। ये बिल्कुल आपके ऊपर है, अगर आपको पसंद है तो डाल लें, वरना आप इसे स्किप कर सकते हैं। तो मैंने इनको अच्छे से मिक्स कर लिया है और एक प्लेट पर प्लेट पर थोड़ा सा तेल लगाया है और इस पेस्ट को इस प्लेट के अंदर मैंने डाल दिया है और इस ऊपर से इसको इस तरीके से चिकना कर देंगे। अब जो हमने कढ़ाई रखी थी स्टीम होने के लिए, अब बिल्कुल आराम से रखेंगे इस प्लेट को, क्योंकि कढ़ाई है, गर्म है, और इसे low medium to high flame पे रखेंगे। ना ही ज़्यादा हाई करेंगे और ना ही ज़्यादा लो। मीडियम फ्लेम पे इसको पकने देते हैं पाँच से सात मिनट के लिए। और ये वही तेल है जिस और ये वही तेल है जिसमें मैंने रफली प्याज और टमाटर को साबुत भुना था और इसमें एक चम्मच तेल और मिलाया है मैंने। और ये सरसों का तेल है, आप अपने घर में जो भी तेल यूज करते हैं वही तेल ले सकते हैं। और तेल अच्छे से गर्म होने पर आधा चम्मच जीरा, एक चम्मच धनिया, साबुत धनिया डाला है और आधा चम्मच हींग और जो हमने मसाला पीस कर रखा था वो डाल देंगे। और मसालों को अच्छे से सावधानी से भूनें, क्योंकि इसमें थोड़ा बहुत पानी है और इसके छींटे हैं जो आपके ऊपर आ सकते हैं, इसलिए इसको ढककर ही भूनें आठ से दस मिनट के लिए लो फ्लेम पे। और मैं इसको ढककर रख देती हूँ दो से तीन मिनट के लिए और बीच बीच में को इसको चेक करते रहेंगे और बिल्कुल अच्छे से भून लेना है, तब तक इसमें ऑयल ना नज़र आने लगे, इसको तब तक भूनेंगे। और ये देखिए इधर जो हमारी आठ से नौ मिनट हो गए हैं, लौकी भी अच्छे से सेट हो गई है और मैंने इसको एकदम ऊपर से भर दिया था, इसलिए ये ऊपर से थोड़ी सी इस तरीके से हो गई है। और इसको अच्छे से साफ़ करके मैंने फ्रिज में रख दिया है पाँच से सात मिनट के लिए। और मसाला है जो ये भी अच्छे से भुन गया था, इसमें मैंने दो चम्मच दही ऐड किया है। दही ना डालना चाहे तो आप इसमें मलाई भी डाल सकते हैं। और दही है जो बिल्कुल अच्छे से पकाएंगे लो फ्लेम पे लगातार चलाते हुए, क्योंकि दही है मसाले में फट ना जाए, इसलिए अच्छे से पकाएंगे। दो मिनट के लिए मैंने अच्छे से पकाया है दही को। अब इसमें मसाले ऐड किए हैं, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच मिर्च पाउडर और नमक डालेंगे स्वाद के हिसाब से, जितना आपको ग्रेवी चाहिए सब्जी में। इसमें मैंने आधा चम्मच नमक डाला है और मसालों को बिल्कुल अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसके अंदर पानी ऐड करेंगे। पानी है जो मैंने एक से डेढ़ गिलास पानी ऐड किया है। तो आप इस तरीके से है ना lauki ka paneer बनाकर ज़रूर से खाना, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है सब्जी। और बाद में इसमें मैंने कसूरी मेथी ऐड की है और इसको अच्छे से पकने देते हैं। और तब तक पाँच से सात मिनट मैंने लौकी है जो ये पनीर फ्रिज में रख दिया था, अच्छे से सेट हो गया ये।
तो इधर है ये देखिए ग्रेवी अच्छे से पक गई है और गैस का फ्लेम जो मैंने मीडियम कर दिया है। तो आप क्या करेंगे, पनीर है जो ये इस मसाले में ऐड कर देंगे। इस तरीके से मैं चम्मच की मदद से इसको डाल रही हूँ, क्योंकि लौकी है थोड़ी बहुत नरम तो रहती है, इसलिए इसको बिल्कुल अच्छे से मिक्स करेंगे। और ये देखिए हमारा lauki ka paneer है जो एकदम अच्छे से बनकर तैयार है। और ये सब्ज़ी है ना मेरे घर में सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आई, बच्चों को भी और बड़ों को भी। आप इस लौकी को नए तरीके से बनाकर खाइए और अपने बच्चों को और परिवार को ज़रूर से खिलाइए। आज के वीडियो में इतना ही। Thank you.